नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे दो दिन के कंसोलिडेशन के बाद कल मार्केट कैसा बिहेव करेगा, इस चीज़ को हमें यहाँ पे समझना है। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 में मैंने आपको एक ही पॉइंट समझाया था कि आज कुछ ज़्यादा बड़ा कुछ एक्शन होने वाला नहीं है, आप कम क्वांटिटी में काम काज करिएगा। ऊपर आपके लिए जो आपका 19,850 है वो आपके लिए एक रेजिस्टेंस है और नीचे आपका उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास है, सात सौ पचास एक सपोर्ट का काम करेगा। तो इसने नीचे आया, मेरे को एक्सपेक्टेशंस ये था कि अराउंड 750 या 760 के आसपास जाके बाउंस करेगा, बट ये ऑलमोस्ट 770 से ही इसने एक बाउंस दिया, फिर ऊपर गया, वहाँ से रेजिस्टेंस फेस करके दोबारा से नीचे आ गया। कह सकते हैं एक साइडवेज एक्सपायरी थी। अगर यहाँ पे अकाउंट की बात करें यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आज का आप। तो सबसे पहले हम आज के प्रॉफिट और लॉस की बात कर लेते हैं। मार्केट का यहाँ पे सिनेरियो उन्नीस हज़ार आठ सौ पे यहाँ पे निफ्टी क्लोज हुआ, साइडवेज मार्केट था। तो अगर हम आज देखें तो यहाँ पे सेवेंटी वन रुपीज़ का लॉस है, क्योंकि यहाँ पे मॉर्निंग में मेरे को उन्नीस सात सौ छः सौ पचास की पुट में प्रॉफिट था, फिर मार्केट रिवर्स कर गया क्योंकि एक साइडवेज व्यू था। उसके बाद थोड़ा सा उन्नीस हज़ार आठ सौ की पुट में प्रॉफिट हुआ साढ़े चार हज़ार का, तो कह सकते हैं हमने सेवेंटी वन पॉइंट का मतलब सेवेंटी वन रुपीज़ का आज हमें लॉस हुआ है। तो कल हमें प्रॉफिट था, आज हमें सेवेंटी वन रुपीज़ का लॉस है। कल का प्रॉफिट मैंने विड्रॉल नहीं किया था, कल मैंने कैपिटल ऐड भी करी थी पंद्रह हज़ार रुपये, कल सात हज़ार का प्रॉफिट था। तो ये आज मैं सात हज़ार का प्रॉफिट विड्रॉल कर लूँगा यहाँ पे आज के दिन में। कल फिर बीस हज़ार से ही काम काज करेंगे, क्योंकि कल मैंने विड्रॉल नहीं किया था, मतलब डाली थी रिक्वेस्ट, प्रोसेस नहीं हुई, बट आज मैं दोबारा से डाल दूँगा और इसको प्रोसेस कर देंगे। ठीक है, अब बात कर लेते हैं मार्केट की, और ये आपको पता चल गया इसकी सिचुएशन क्या है। फ़िलहाल अभी तक हमने इस महीने ज़्यादा से ज़्यादा हम शायद छः या सात हज़ार रुपये प्लस हैं, क्योंकि मार्केट में क्या है, वॉलेटिलिटी हाई है और साइडवेज भी मार्केट ज़्यादा रहा है। Normally gap up gap down की वजह से मार्केट का स्ट्रक्चर ख़राब हुआ है। ठीक है, अब समझते हैं यहाँ पे कल निफ्टी कैसा व्यू लेके चल सकता है। तो सिंपल सा लॉजिक है, हमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है इसमें। इसमें मैं सिंपल सा लॉजिक फॉलो करूँगा। ऊपर अगर ये इसके ऊपर सस्टेन करेगा तो मैं बाय करने की कोशिश करूँगा। टारगेट होना चाहिए उन्नीस हज़ार नौ सौ और नौ सौ तीस का। ठीक है, नीचे जैसे इस लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा सेल करूँगा, टारगेट होगा सीधा सीधा उन्नीस हज़ार सात सौ का, और थोड़ा सा अगर कुछ प्राइस एक्शन के साथ गिरेगा तो फिर मैं थोड़ा सा और इसको उन्नीस हज़ार छः सौ सत्तर तक प्ले कर सकता हूँ, क्योंकि दो दिन का कंसोलिडेशन हो चुका है। अब दो दिन के कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट आएगा या फिर ब्रेकडाउन आएगा, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। दूसरी चीज़ है, अगर मान लीजिए कल ये गैप अप खुल के फिर ये नीचे आना स्टार्ट होता है तो मैं डेफिनेटली इसको सेल करूँगा। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना, क्योंकि ऊपर से जब भी सेलिंग आती है थोड़ी सी फास्ट आती है, और अगर प्राइस एक्शन नेगेटिव बना के जाएगा तो बहुत अच्छी ट्रेड यहाँ पे नीचे की साइड पे बन सकती है। और नीचे एक गैप भी है तो ये गैप फिल हो सकता है अराउंड उन्नीस हज़ार सात सौ तक ये ईजिली जा सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, इसमें एनालिसिस के लिए कुछ भी नहीं है। हाँ, मार्केट पॉजिटिव दिख रहा है, उन्नीस हज़ार आठ सौ को कंटिन्यू होल्ड कर रहा है, बट हम रेंज ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे प्ले करने वाले हैं। जिस साइड ये ब्रेकआउट देगा एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाएंगे और यहाँ पे ट्रेड डाल देंगे अपनी उसी साइड की। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। तो देखो ऑप्शन चेन डाटा में तो कुछ है नहीं, जाहिर सी बात है, हम बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। तो बैंक निफ्टी में आप 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा क्या कि अब आपको ऑलमोस्ट ये एक बड़ी कैंडल थी, ठीक है, इसके अंदर इनसाइड कैंडल है, ठीक है। तो हम इसी रेंज को प्ले करेंगे। ऊपर अगर ये चवालीस हज़ार सात सौ के ऊपर निकलता है बाय करेंगे, टारगेट थोड़ा सा बड़ा लेके चलते हैं पैंतालीस हज़ार का। और नीचे अगर ये चवालीस हज़ार पाँच सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो हम सेल करेंगे, टारगेट थोड़ा सा बड़ा लेके चलेंगे अराउंड चवालीस हज़ार एक सौ चालीस का। कल ऐसा एक्शन होगा, चांसेस वेरी हाई कि शायद ना हो, बट फिर भी ये लेवल्स हमें पता होना चाहिए। चवालीस हज़ार चार सौ के नीचे जाता है तो आप डेफिनेटली सेल कर सकते हो, बट ग्लोबल मार्केट की अंडरस्टैंडिंग ज़रूर रखिएगा, ठीक है। जैसे करेंटली या ग्लोबल मार्केट देखा जाए तो डाउ फ्यूचर क्या है, ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, 128 पॉइंट ऊपर है, तो उसका मतलब क्या है, मार्केट हमारा गैप अप खुल सकता है। गैप अप खुलेगा तो फिर ये साइडवेज चला जाएगा, क्योंकि मैंने बताया ना मार्केट का ओवरऑल स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, निफ्टी ज़्यादा पॉजिटिव दिख रहा है, बैंक निफ्टी उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं दिख रहा है। तो ये गैप अप में ही सारे लेवल तोड़ेगा, गैप अप या गैप डाउन में। ऑन स्क्रीन थोड़े से कम तोड़ रहा है लेवल, ये पॉइंट ध्यान में रखना, क्योंकि पिछले ऑलमोस्ट चार दिन में कल परसों का एक ऐसा मूवमेंट था जो बहुत अच्छा था, जो हमसे मिस हुआ। कल का कोई मूवमेंट नहीं था, आज का कोई मूवमेंट नहीं। सेम चीज़ निफ्टी कल भी साइडवेज था, आज भी साइडवेज रहा। तो let them decide हो जाए कि बायर्स इंटरेस्टेड हैं, सेलर्स इंटरेस्टेड हैं, उसके हिसाब से ही हम ट्रेड करेंगे। हम यहाँ पे न्यूट्रल हैं, ठीक है ना। अगर ऊपर निकलता है तो ऊपर हम ब्रेकआउट के लिए प्ले करेंगे, नीचे जाता है तो ब्रेकडाउन के लिए प्ले करेंगे। ये सिंपल सी एनालिसिस है जो कल आपके काम आ सकती है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अभी मार्केट थोड़ा सा साइडवेज सा जा रहा है और कह सकते हैं कंसोलिडेशन में जा रहा है, तो थोड़ी सी क्वांटिटी कम करके ट्रेड करिएगा, ये पॉइंट आप समझ लीजिए, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है, पॉजिटिव है, फिलहाल कुछ ऐसी बड़ी नेगेटिविटी नहीं दिख रही है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।